हलो दोस्तों वाज के वीडियो में फिल में एक और बैसिक जावा स्कीर प्रोजेक्ट लेकर आया हूं यहां पर एक सिंपल इन्पूट फिल्ड है और यहां पर जो आप देख रहे हैं एक बॉक्स है जो डिव टेक से बनाया गया है इसमें एक फॉंट्शनलिटी है कि यह जो भी कॉंटेंट को इसमें लिखेंगे वह कॉंटेंट एटोमेटिक इसमें लिखा हुआ चलता जाएगा जो कॉंटेंट आप उस इन्पूट फिल्ड में लिखेंगे वह कॉंटेंट आप इस डिव में देखेंगे तो यह बहुत बैसिक है अगर आप जानते हैं कि कैसे बने हैं तो इसके लिए सभसी पहले आपको इस तरह का डिजाarna डिख्णाइन डेवलप करना होगा तो चलिए इस प्रकार का सबसे पहले हम लोग डिजाइन डेवलप करते हैं तो आप कोई भी टेक्स एडीटर में आ जाए और बोडी में अक मैन टेग स्टार्ट कीजिए इसको इसको स्मॉल लेटर में लिकिये और में टेग के अंदर एचवण लिखे और एच वन में लिखे यह जावा स्क्रीप्ट बैसिक प्रोजेक्ट और एच वन के बाद आप एक इन्पूर्ट टेग लिजिए और इन्पूर्ट टेग में टेक्स लिखे और नेम के बेले में कुछ भी मतलिके आईडी में आप स्ट्रिंग पास्ट कर दिजिए इस कुछ आपको इस परकाल का दिखेंगा आप चलिए इसी परकाल के इसमें करते हैं तो अब जो कोडिंग करना होगा वह हम लोग कोडिंग को अफलाई करेंगे तो हेड के अंदर ही मैं इसको कोडिंग करूंगा तो सिंपली हेड के अंदर स्टाइल टेक स्टार्ट करने के ब विद दीजे 50% हाइड दीजे आटो और मार्जिंग दीजे 80 पिक्षल आटो टॉप से 80 पिक्षल नीचे खिसकेगा और यह आपका आटो में रहेगा शेव कलते हैं और फिर मैं आप इसको लिफ्रेस कलता हूं तो देखिए बेगाण को दल आपका इस्ताव से आ गया और यह अपका 50% नीचे आपका मूब हो गया प्रेश्वन को सलेक्ट किजे और इसमें फंट फैमली दीजे फंट साइज और टेक्स अलाइन सेंटर के सेंटर में दिके और कॉलर में आप इसको वाइट कर दीजे उसके बार सिंपली आप ओ इन्पूट फिल्द को सलेक्ट किजे औ मार्जिंग बॉटम भी यह बॉटम से जो भी कॉंटेंट इसमें फिट हो और 20 पिक्चल जवा खाली छोलने के बाद उसमें फिट हो फॉन्ट फैमली पास कि लिजे फॉन्ट साइज और पैडिंग और बोक्स साइजिंग पास कर लिए सेफ करते हैं और फिर मैं याप इसक जावा आगा जावा इसकी बैसी प्रजेक्ट और आपको एक इन्पूट फिल्ड बन गया इसके बाद आप इस तरह का आप एक डिप को डिजाइन को दीजिए सिंप्ली आप डिप को सलेक्ट किजिए और विट डिजे हंडर परसेंट मीन है डिजे 200 पिक्सल क्योंकि 200 पिक डिजे सिंप्ली में रिफ्रेस करूंगा तो आप देख लिए इस प्राकार का कॉंट आपका डिप दीखेगा मैं चाहता हूं कि इस इन्पूट फिल्ड में जो भी कॉंटेंट लिखू वो कॉंटेंट इसमें दीखे तो अब चलिए जो कोडिंग करना होगा आपको जावा फंचन पास करूंगा इसमें लिजट फंचन को पास किजे और लिजट को आप इन्पूट फिल्ड में कॉल किजे कौल किस तरह से कलना है मैं आपको आप भी समझाता हूं कि जब जब इस पे में कीवर्ड से जो बटन टाइप करूं तब तब वो फंचन कॉल होना चाहिए तो उसके लिए आप एक इवेंट पढ़े थे ओन इन्पूट अन क्लिक पे नहीं आपको ओन इन्पूट इवेंट लागाना होगा और इसमें आप लिजट फंचन को कॉल कॉल देना होगा यह जो आपका डीब है डीब के आईडी में आप पीरिव्यू दे दिजे पीरिव् एक में वेरियेबल बनाऊंगा वेरियेबल स्ट्रिंग के नाम का और डोकूमेंट डॉर्ट गेट एलिमेंट बाई आईडी के मार्याम से इस इन्पूट फिल्ट को सलेक्ट करूंगा इन्पूट फिल्ट में क्या आईडी है इस्ट्रिंग इस्ट्रिंग और इन्पूट कीजे डुकुमेंट डॉट रिमेंट बाय आईडी के मार्दियम से और इसमें उसका आईडिया क्या प्रिभी आईडिया है आप देख लिजे यह पिर भी आपका यहां पर आईडिया है और इसके इनल html पास किज़े assignment और उसके बाल आप string variable pass कर दिजिए यहां से यहां तक मतलब लिखने का मतलब है कि div tag में जो content भी लिखना चाहते हैं इस ट्रिंग में जो भी content रहेगा वो आपके preview div tag में लिखा जाएगा शेव करते हैं और फिल्म में यहां पर को लिफ्लेश करता हूँ आप द्यान से दिखिएगा तो आप द्यान से देखिएगा इस input फिल्म में मैं जो भी content लिखूंगा और div tag में आपका automatic लिखा हुआ आएगा तो यह कर दो